हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपनी चैनल दी एज़ाम हैल पर में तो दोस्तों हम लेकर आचुके हैं आपके लिए एक और नई भरती की अपडेट जो कि आपकी निकल करे आ रही है एन यूस की तरफ से और भी वेरियस पोस्ट पर ये और इंडिया की विकेंसी निकल हुए है और ये एक गवर्मेंट विकेंसी है तो इसके बारे में पूरी डीटेल में बात करने वाले है पूरा कुछ डीटेल में इस वीडियो में बात करने वाले है तो वीडियो को पूरा और ध्यान से देखेगा चले तो NIS Recruitment 2013, Various Post Group A, B and C मैं इनके बारे में इसका फूर्पम होता है National Institute of Open Schooling यह होता है National Institute of Open Schooling दोस्तों जो भरती निकल है आपकी National Institute of Open Schooling में यह आपका Ministry of Human Resource and Development के अतरकत अतायानी Government of India का एक यह संस्तान इसमें various posts पर लिखी हुए एससेंट के, MTS के, Stanographer के post पर लिखेंसी निखी हुई है और यह All India के vacancy कोई भी male या female All India को कहीं पर भी रहता है इसकी जो form है वो apply कर सकता है इसमें किस-किस चीज के बारे में हम discuss करने वाले को apply date कर रहेगी ठीक है apply date के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले है इसके अलावा नमबरों post कितने लिख दिये है age क्या मंगी गई है, fees क्या रखी गई है, qualification क्या मंगी है, selection procedure क्या रहेगा, exam का pattern क्या रहेने वाला है salary, job profile क्या रहेगी, job location कहां पर आपको करने को मिलेगी और इसकी तयारी आप किस तरीके से कर सकते है, पूरा कुछ detail में हम बात करने वाले है यह है आपका, इसका headquarter है, जो कि आपका नुविडा में, डेली में इस्तेद है, और इसके बारे में यह बने आपको बता दिया, ठीक है, इसका paper होगा, किस तरीके सोगा आपको पूरा आपको डेटेल में आगे आने वाले वीडियो में, एक पर्टिकुलर वीडियो में आपके लिए असिस्टेंट की पोस्ट के लिए बना दूँआ, अगर इनका बर्ग प्रफाइल सहली, क्या कुछ काम रहता, पूरी डेटेल में इंटर्गू लेने वाले, त अब ही में वर्तमान में, सीनर कलर्ट में इंडियन रेल में, ठीक, चली, अब बात कर लेते हैं, इसमें कितनी पोस्ट निकली है, तो दोस्तों, कुल नम्मर पोस्ट जो है, वो 62 निकली है, लास्ट यर भी इसका जब फॉर्म निकलाता तो उसमें कम बेकेंसी थी, बट जो आपकी वेकेंसी इक्रीज कर दिया आती है, फ्यूचर में, जैसा कि लास्ट यर हमको देखने को मिला था, तो यह इस बात पर डिपेंट मत कीजी कि अभी वेकेंसी पासट है, यह बढ़के ज्यादा भी हो सकती है, इसका पूरा-पूरे चांसे है, ठीक है, चली, इसमें ज कि एक बढ़ने वाली है, फिसमें सेलेक्शन लेना आपके लिए काफी आसान होगा को कि इसमें कॉम्पेटिशन काफी कम रहने वाल हूँ, बहुत इजी आता है ठीक है पूरा पेपर बताएंगे प्रीविस एक काट ओक क्या तक कि सरीके से टाइपिं बगर हुए थी सारा कुछ डीटेल में बताएंगे हम जो कि हमारे असिस्टेंट सारे उनके बादें से इसके अलाबा जो मैं आप बोल लाता है कि इसमें अगर पोस पोस्ट है तो इनके लिए कुछ अलग से सब्सक्राइब चाहिए तो आप इसका पूरा नोटिफिकेशन देख लेना मैं टेलीग्राम चैनल पर डालता हूँ हम बेसिकली यह बात करेंगे इन चार पोस्ट के बारे में हम इस वीडियो में बात करने बाले है चलिए देख ल करेतें की फीश क्या रख्य गई तो फीश की बात करनें दोस्तों तो ग्रूप ये पोस्ट के लिए फीश रख्ये घर्णरल ओवीश की 500 अगर के लिए एक्ष्ट ऊर्व की प्राफ् की अगर आपके पास कर रखा है तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं, अब इसका थोड़ा अगर एक्षटा चीजा देख लेतेगी क्यी क्या क्या अपको आपको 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 होना आपको इस वीडियो के लास्ट में मैं बताने है यह जिसकी सत्ता ही साल लखी गए आपको दिख रहा होगा यह आंतर है आपको आपके पास सीने सेकंडरी होना चाहिए आपको आपको आपिस का प्रॉजिजर वगएरा नोटिंग ड्राफ्टिंग वगएरा नॉलिज अपको आपके पास आपकी स्पीड होना चाहिए और वरकिंग नॉलिज आना चाहिए आपको हिंदी एंड इंग्लिस में ठीक है यह सब इतना नहीं होगा आपके पास केबल 12 होने चाहिए आप इसका फॉर्म बढ़ देगा यह आपके पास नहीं भी मालूम होगा यह आप महाँ प इसको प्राथिपिकता जी जाएगी बस इतना इसका मानना है जूनियर असिस्टेंट यानि कि जो आपका पोस्ट है लेवल टू के उसके बारे में बात कर लेते हैं तो इसमें यह आपके पास होने चाहिए 6000 के डिपरेशन के लगवग आपकी टैपिंग होगी यहाँ पर प पड़ी ही मतिया MTS की बात कर लेते हैं क्या होना चाहिए प्राइमरी स्कूल पास केवल एट बास अगर आपने कर रखिए तो आप इसका फॉर्म एपलाए कर सकते हैं सेलेक्शन प्रोजीजर देख लेते हैं यानि कि आप इसका जब फॉर्म भर देंगे तो उसके बार आपका इस्टेंट की लेवल 4 है आपका CBT एक्जाम होगा सभी पोस्ट के लिए आपका CBT एक्जाम होने वाला है न कि computer based आपका एक्जाम होगा एक्जाम लागे आपको वीडियो में बताने वाला हो तो वीडियो को पूरा देखिएगा ध्यान से तो असिस्टेंट के आपको पास कर लेते तो आगे आपको DB के लिए डॉकमेंट वेरिफिकेशन के लिए बेज दे जागा और आपका फाइनल सेलेक्शन हो जागा सेम रहे है तो यहां आपकी इस्टेंट की जो टेस्ट है हो रहेगा और उज़े भी वीडियो की फाइनल सेलेक्शन जोन रिजि का तो सबसे पहले हम जूनियर एसिस्टेंट का देख लेते हैं कि क्या कुछ हमारा पैटन रहने वाला है क्या कुछ स्लेवस रहने वाला है तो MCQ टाइप आपके पेपर आने वाले है ठीक है और यह CBT हुए यह कंप्यूटर पर आपका टेस्ट लिए जागा objective form है इस पे आ आप एक language चूस कर सकते हैं जो कि आपका 20 question रहेंगे 20 marks के और ICT यान की computer इसको ICT को बोते हैं इसको बोते हैं इसको बोते हैं इसको कंप्यूटर तो 20 marks का आपका computer रहने वाला है 20 question 20 marks के टोटल 180 question हैंगे 180 marks आपको दियाएंगे duration आपका रहेंगा 3 गिंटे का दोस्तों junior assistant या assistant के लिए stand of property है MTS सभी के लिए जो अल्मोस शेव हैं तो आपको हम तयारी कराने वाले हैं बहतरी तरीके से जिस तरीके से अभी EMRS जैसे के लिए NBA जैसे के लिए kvea जैसे के लिए तयारी करा रहे हैं ठीके और computer को मेरे दौरा पढ़ा आया जाता आपको बहुत शांदार आप जाके अभी देख सकते हैं हमारा second channel है the exam helper gk ठीक है last में gk जोड़ देना है तो आपको मिल जाएगा वहाँ पर हमारी classes चलने उल्ली तो यह मैं आपको टेलिग्राम पर डाल दूँँ आपने जिसका नाम है दाय एक्जा में पर वहाँ से आप इसे अभील कर सकते हैं इसके टेस्ट होगा जो कि मैं आपको बता दिया किस तरीके से होगा कि working on computer with speed of not less than 6000 की depression per hour इसका मैं अलग से वीडियो बना दूँगा किस तरीके से आपका skill test होगा यह qualifying nature है इसके number आपके नहीं जुड़ने वाले इस चीज को ध्यान दखीगा इस टेर्णोग्राफर की बात कर लेए इस टेर्णोग्राफर में क्या क्या-क्या पूछा जागा तो जर्णरल अवेरनेस से 40 questions 40 marks के रिजिनिंग से 50 questions 50 marks के math से 50 question 50 marks के और Hindi English वही 20 question 20 marks के computer के 20 question 20 marks के वही एक सवसी कुशन एक सवसी मां खी गटे दी जाएंगे वही इसलिए बस आपका यहां दिये हुआ है इसमें क्या आपका इस ट्यानों की स्वाट है आपका जो आपका टाइपिक टेश्ट अगूगा बस इतना सिंपल है इसके बाद फिर से अगर हम देखे तो यहां पर आ आपका पचास कोशन है जो आपका डीटेल में से लिवस है जो आप देख सकते हैं और आठ थाउजन की डिप्रेशन का इसमें आफिक टेश्ट आपका रहने वाल है यह आपका MTS का पेपर है जी के आपका 50 कोशन पचास मांक तो जी के की बहुत जो है यहां पर वेल्ल्यू रहने बाद है सभी एक्जाम में चली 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 समास का तो जी के आपको मेरे दवारा पढ़ा जागा और उसी में से डार्यक्त आपको कोशन देखने को मिल जाएंगे के बिएस में पढ़ा था डार्यक्त महां से कुशन पूटके केंडिट्स को मिले था ठीक है चली रिजनिंग आपको 50 कोशन 50 मांक मैं 30 कोशन 30 मांक हिंदी इंगलेस 30 कोशन 3 मांक और डिजिटल लिटरसी बिस कोशन 20 मांक के रहे लिए टोटल एक्स उसी कोशन एक्स उसी मा चाहिए तो मैं टेलीग्राम पड़ इनका सब का फोटो डार्यक्त में तो आप वहां से जाके इसे अविल कर सकते हैं यह हमारे चैनल का नाम है दा एक्जामिल पर 16,000 साथ है केंडिट उड़ हुए नीचे लिंक के डिस्क्रिप्शन में या डार्यक्त जाके सर्च मारेंग यह मैं 20 से टी को ध्यान में रखते हो बता रहा हुए जैट से टी भी एक दो डो एर्रोपे कम हो सकती है इस ट्रैनोग्राफर की बात करें तो इन हैंड आपकी सेलरी बेहें की चबाली से को कि लेवल पोर की पोश्ट है एम्टेस लेवल बन की पोश्ट है इसकी इसकी सेलर आपकी बनती है क्या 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 आपको benefits मिलते हैं अलग से पूरा आगे हम देखने वाले हैं आगे आने वाले हमारे वीडियो तो उसके लिए चैनल पर सब्स्राइब जूप लेगा अब देख लेते हैं जो आप प्रोपाइल के रहेगी जो आप लोकीशन के रहने वाली काम क्या करना हो भी है कुछ नहीं हो अपिस रिलेटेड वर्क रहेगा आपको मालूम होगा जो नेशनल इस्कूल होते हैं जहां पर आपने सोना होगा कि कोई बच्चा अगर इस्कूल नहीं जाना चाहता है वो केवल टारेक्ट जब एक्जाम हो उसके आप यर लिया एक्जाम केवल एक एक्जाम दे और उसको उसकी माक्षिट बिल जाए तो यह संस्ता होती है यान कि बिना आप इस्कूल जाए अगर 10th pass, 12th pass करना चाहते है तो उसके लिए आपको NIUSN की National Institute of Open Schooling मदद करता है तो इसमें आपको office related work होता है ठीक है office में डूटे जाती है इनकी जो माक् आपका रहने वाला है ठीक है इसका काम काम करना होगा काम तो पता दिया office work है तो काम करना कहा होगा आखिकर तो इसके क्या है headquarter है headquarter मन बता है न कहां कर रहे है नुविडा में ठीक है तो वहाँ पर आपकी जातर जो है posting रहने वाली है काफी इसमें पूस्टिंग देने वाले है पूरी डीटेल हम बताने वाला हूं हम एक डीटेल वीडियो लेके आए कि कैसे क्या काम होता है जिसे सेंटर का मिलता है डेली का routine क्या रहता है डेली का job profile क्या रहता पूरा बता सरका हम इंटर्वी लेगे साथ ही साथ आपको salary का वीडियो भी हम दिखाने वाले है तो उसके लिए चैनल पर जूड़े रहे है इसके लिए तैयारी कैसे करनी है तो इसके लिए online crisis आपको provide कियाएगी मेरे दौरा और मीतिस सरके दौरा free study material भी आपको दिये जागा उसके ल पर एक सब्सक्राइब लाइक शेयर जरू कर देगा है तो इसके लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद और सब्सक्राइब लाइक शेयर जरू कर देगा बिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में पतक के लिए जय हिन जय भारत